हेलो गाइज, नमस्कार। मैं आप लोग को Skhealth में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम बात करेंगे हीमोग्लोबिन के बारे में, खून के बारे में, Rbc के बारे में। दोस्तों अगर आपके शरीर में हीमोग्लोबिन की मात्रा घट गया है या आपके शरीर में खून की मात्रा घट गया है तो दोस्तों इस वीडियो में हम कुछ घरेलू टिप्स बताएंगे जिसके मदद से आप अपने हीमोग्लोबिन यानी खून की मात्रा को बहुत ही जल्दी बढ़ा सकते हैं। एकदम नेचुरल है दोस्तों, और अपने शरीर को हष्ट पुष्ट बना सकते हैं, अपने चेहरे को चमका सकते हैं। आइए जानते हैं हीमोग्लोबिन क्या है। खून में आयरन की कमी से हीमोग्लोबिन की कमी हो जाने को एनीमिया अर्थात रक्त अल्पता का रोग कहा जाता है। आयरन हमारे शरीर में लाल रक्त कोशिकाओं का निर्माण करता है। ये कोशिकाएं ही शरीर में हीमोग्लोबिन बनाने का काम करती है, इसलिए आयरन के कमी से शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है। और हीमोग्लोबिन कम होने से शरीर में ऑक्सीजन का कमी होने लगती है, क्योंकि हीमोग्लोबिन ही फेफड़े में ऑक्सीजन लेकर रक्त में ऑक्सीजन पहुंचाता है। एनीमिया कोई बीमारी नहीं है, लेकिन यह कई बीमारियों की वजह बन सकता है। जीवनशैली के साथ आहार संबंधी आदतों में होने वाला बदलाव इस समस्या का मुख्य कारण के रूप में सामने आ रहा है। बढ़ते बच्चों, स्तनपान कराने वाली महिलाओं व बीमार व्यक्तियों में एनीमिया का खतरा ज़्यादा होता है। विश्व के लगभग 60% महिलाएं और हमारे देश की लगभग 90% महिलाएं एनीमिया से पीड़ित होता है। आइए जानते हैं एनीमिया का कारण। शरीर में खून के कमी हो जाने से हमारे शरीर में निम्नलिखित लक्षण दिखते हैं, जैसे कि आंखें पीली हो जाना, कमजोरी और थकावट महसूस होना, चक्कर आना, छाती में दर्द होना एवं पसीने में ऐंठन होना, त्वचा व नाखून का पीला होना, लेट के उठने पर आंखों के सामने अंधेरा छा जाना, सांस फूलना, सिर दर्द रहना, हाथ और पैरों का ठंडा होना, हृदय के धड़कन तेज या असामान्य होना। ये आपको खून के कमी हो जाना पे ये आपके शरीर में लक्षण दिखते हैं। आइए जानते हैं इसका घरेलू उपचार क्या है। इसके उपयोग से आप अपने खून के बॉडी में खून के कमी बहुत ही तेज़ी से बढ़ा सकते हैं और अपने हीमोग्लोबिन का बढ़ा सकते हैं, जिससे आपके सभी प्रकार की समस्याएं एकदम ख़त्म हो जाएंगे और हष्ट पुष्ट और सुंदर आप दिखने लगेंगे। ये भी आपको 4 से 5 दिन के अंदर आपके हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ जाएंगे। अभी तक आप मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरा सब्सक्राइब मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इस पर ऐसे हम घरेलू टिप्स आपके लिए बताते हैं जिसका जिसका किसी भी प्रकार का साइड इफेक्ट नहीं होता। आइए जानते हैं टिप्स नंबर 1, पालक। पालक में भरपूर लौह तथा विटामिन बी ट्वेल्व होता है। इसके साथ ही पालक फोलिक एसिड का भी अच्छा स्रोत होता है। ऐसे में पालक खाने से खून की कमी पूरी होती है। उपचार के लिए पालक का सूप बनाकर या पालक का साग आदि को अपने रोज़ के खाने में शामिल करना चाहिए। पालक खाने से आपके शरीर के खून की कमी बहुत ही तेज़ी से ख़त्म होता है, आपके हीमोग्लोबिन बहुत ही तेज़ी से बढ़ता है। इसमें आयरन होता है और विटामिन ट्वेल्व होता है, जिसकी वजह से आपको खून के कमी बहुत ही तेज़ी से पूर्ति हो जाता है और आपका शरीर हष्ट पुष्ट हो जाता है। टिप्स नंबर 2, अनार। अनार शरीर में हीमोग्लोबिन को बहुत तेज़ी से बढ़ाता है। अनार में प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट की उच्च मात्रा होती है। इसमें आयरन और कैल्शियम भी होता है। यह खून में हीमोग्लोबिन की मात्रा को तेज़ी से बढ़ाकर रक्त संचार को ठीक रखता है। एनीमिया के उपचार के लिए सुबह खाली पेट अनार खाए और रोज़ाना अनार का जूस पिए। अगर आपको दोस्तों खून की कमी हो गया है तो आपको अनार खाना चाहिए। इसमें प्रोटीन और कार-, कार्बोहाइड्रेट रहता है और आयरन रहता है, जिससे आपके शरीर के आयरन के पूर्ति बहुत ही तेज़ी से होता है और आपके शरीर में खून की मात्रा बहुत ही तेज़ी से बढ़ता है। इसको आपको रोज़ एक सुबह में एक अनार खाना चाहिए और अनार के जूस पिए, जिससे आपको खून की समस्या बहुत ही तेज़ी से ख़त्म होगी। टिप्स नंबर थर्ड, टमाटर। टमाटर शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा आयरन की मात्रा लेने के साथ ही यह बहुत ही ज़रूरी है। आयरन को आपका शरीर सोखे, इसमें टमाटर अहम भूमिका निभाता है। रोज़ाना एक से दो कच्चे टमाटर जरूर खाएं। एक गिलास टमाटर का रस भी रोज़ पिए और खाना बनाने और सलाद में भी टमाटर का भरपूर उपयोग करें। आपको टमाटर खाना चाहिए जिससे आपको हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ेगी। टिप्स नंबर फोर्थ, खजूर। खजूर भी आयरन का बहुत अच्छा स्रोत होता है। 100 ग्राम खजूर में 90 मिलीग्राम आयरन की मात्रा होती है। दो खजूर को एक कप दूध में रात भर के लिए छोड़ दे। इन खजूर को सुबह खाली पेट चबाकर खाए, बचे हुए दूध को भी पी ले। खजूर को गर्म पानी में या 2-3 घंटे के लिए भिगाकर उस पानी को पीना भी फ़ायदेमंद होता है। जिन लोगों को लैक्टोज से एलर्जी है और दूध नहीं ले सकते उनके लिए बेहद ही तरीका है। दोस्तों, अगर आपको खून की कमी है तो आपको रोज़ खजूर दो एक गिलास दूध में फुला कर रख दें और उसको सुबह उठ को खजूर का खा लें और उस दूध को पी लें, जिससे आपके हीमोग्लोबिन यानी खून के बहुत ही तेज़ी से बढ़ेगा और आपके शरीर के खून की समस्या ख़त्म हो जाएंगे और आपका चेहरा सुंदर और आप हष्ट पुष्ट हो जाएंगे। टिप्स नंबर फाइव, किशमिश। किशमिश भी एनीमिया के बेहतर अच्छे घरेलू दवा है। किशमिश में आयरन, प्रोटीन, फाइबर, सोडियम जैसे उच्च पोषक तत्व होते हैं। उपचार के लिए एक कप पानी में 10 से 15 किशमिश रात भर के लिए भिगो दे। सुबह इन किशमिश को शहद मिलाकर खा ले और बचे हुए पानी को पी ले। दोस्तों, आपको किशमिश में आयरन, प्रोटीन और फाइबर और सोडियम बहुत ही उच्च मात्रा में होता है। आपको रोज़ 10 से 20 किशमिश को रात में पानी में भिगो कर रख दे। उसके बाद सुबह उठकर आपको शहद के साथ उस 10-15 किशमिश को खा ले और ऊपर से उस पानी को पी ले। इससे आपको शरीर में आयरन की मात्रा बहुत ही तेज़ी से बढ़ोतरी होगा और आपके हीमोग्लोबिन बढ़ जाएंगे, आपके खून की समस्या खत्म हो जाएंगे और आपका शरीर हष्ट पुष्ट और सुंदर बन जाएगा। ये भी आपको अगर लगातार सात दिन करते हैं तो आपके जितने भी समस्या है वो ख़त्म हो जाएंगे, आपके हीमोग्लोबिन बढ़ जाएगा और आपके खून की समस्या हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। ये एकदम घरेलू और आयुर्वेदिक है, इसका किसी भी प्रकार का साइड इफेक्ट नहीं है। दोस्तों अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। दोस्तों इस पर हमेशा घरेलू और आयुर्वेदिक टिप्स ही दिया जाता है। दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.